आप सबी लोगों सबसे पहले नमस्कार और जैस श्रीडान आप सबी लोगों सबसे पहले नमस्कार और जैस श्रीडान अब पूछेंगे पाँच पावर सिंटर कौन-कौन से हैं और पाँचों के अपने कौकस है पाँचों की अपनी लोबी है और पाँचों की जो लोबी है वो आपस में टकराती रहती है एक दूसरे को मारने में लगी रहती है आप सबी लोगों सबसे पहले नमस्कार और जैस श्रीडान अब पूछेंगे पाँच पावर सिंटर कौन-कौन से हैं और पाँचों के अपने कौकास है पाँचों की अपनी लोबी है और पाँचों की जो लोबी है वो आपस में टकराती रहती है एक दूसरे को मारने में लगी रहती है और उसमें बहुत सारे लोग हमारे जैसे लोग जो किसी भी लोबी का कोई बाहरी इस्सा नहीं है वो अक्सर तकलीप में रहती है और मया केला नहीं है ऐसे लाखों लोग है तो जो पाँच पावर सेंटर है उसमें सबसे पहले तो परमादर्निय सुनिया गांधी जी का एक पावर सेंटर है उनके आसपास के लोग है दूसरे आदर्निय राहुल गांधी जी का भी एक अपना पावर सेंटर है उनके आसपास भी एक कोटरी है जो अपनी दुकान चलात अचानक उनके साथ जुड़के वो हाई कमान बन गए है और इस तरह की बाते करते इस तरह की भाषा का इस्तमाल करते जो मैं आपके सामने यहां प्रस्तूत नहीं कर सकता और आखरी एक जो पावर सेंटर है जनल सेकर्टी और्गनाईजिशन का विनुक पाल जी का वो भी एक पावर सेंटर बना हुआ है बाई वो भी अपने ढंसे अपनी राजनिति करते रहते हैं जब हिंदी बोलते समझ में आता है अगरेजी बोलते समझ में आता है मल्याली हमको समझ में ही नहीं आता है झाल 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 झाल